तो इस वीडियो में आपको बताने वालाओं कि यूट्यूब पर कितनी वीडियो अपलोड करने के बाद आपका चैनल ग्रोथ है और मैं आपको बिल्कुल सच बताने वालाओं और आपको किस टाइप के वीडियो अपलोड करने चाहिए यहां पर आपको general content मिलता है और मिलता रहेगा और आज कल आप लोग क्या कर रहे हो अगर मैंने बोल दिया वीडियो को लाइक करो तो आप कर दे तो वहना नहीं करते हो तो अगर आपने अभी तक ये वीडियो लाइक नहीं किया तो कर दीजिए तो अब आते हैं मुद्दे की बात पर कि आपके चैनल को boost कितनी वीडियो अपलोड करने के बाद मिलेगा बिल्कुल सच्चा है आज मैं आपको बताने वाला हूँ सच्चा है तो यह है कि अगर आप YouTube पर दो वीडियो अपलोड करते हो तो हो सकता है आपके दोनों वीडियो वाइरल हो जाए और आपका चैनल ग्रोड हो जाए फर्स्ट और एक सच्चा यह भी है कि आप 2000 वीडियो अपलोड कर दो उसके बाद भी चैनल ग्रोड नहीं होगा इन दोनों में difference किया है वो मैं आपको बताने वाला हूँ पड़ने की ज़रुवत नहीं है रेगुलर वीडियोज अपलोड करने की ज़रुवत है तो यह सुन सुन और तो आप पगए होंगे कि रेगुलर वीडियो अपलोड करो यह तो भाई बेसिक है रेगुलर तो रहना ही पड़ता है अगर आपको tech channel ग्रो करने है और अगर आपका एक comedy चल ले है, roast चैनल है, तो वीडियो बनाने में time लगता है, content find करने में time लगता है, editing करने में time लगता है, तो आप हफते में एक वीडियो अपलोड कर सकते हो, हाँ तो गाईज अब एक बात ध्यान से सुनो, अभी कुछ time पहले एक trend आया था, कि Instagram बैन होन है, Facebook बैन होने वाला है, और WhatsApp भी बैन होने वाला, YouTube भी, तो काफी person ने वीडियो बनाए, अब जितने भी छोटे creators थे, उनके वीडियो भी viral हुए, लेकिन सब के नहीं हुए, तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ trend पर वीडियो बनाते हो, कोई भी trend आता है, या कोई भी news आता ह है, आप उस पर वीडियो बनाते हो, तो भाही आप अपने चैनल को बहुत आगे तक लेकर जा सकते हो, बहुत कम समय में, लेकिन आपको एक प्रोब्लम आ सकती है, आप अभी तक सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड पर वीडियो बना रहे हो, और आपका चैनल बहुत अच्छा ग् पाँचलाख व्यूज, सात लाग व्यूज, ओन मिलियन व्यूज, तीन मिलियन व्यूज, इस तरीके से व्यूज कीचे, और टरस्ट मी गाईज, आज उसके चैनल पर तीन हजार व्यूज भी नहीं आते, ऐसा ही होता है, जब आप सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड पर वीडियो बनाओ, कोई भी trend आया, दो वीडियो निकाल दो, जादा मत निकालो, अब आपने दो वीडियो निकाल दिये, दोनों में से एक viral हुआ, तो बहुत अच्छी बात है, और एक भी viral नहीं हुआ, तो कोई बात नहीं, आगे भी trend आते रहेंगे, तो आपको focus करने है, evergreen content पर, आप लेकिन अगर आप evergreen content बनाओगे, तो आपके वीडियो हमेशा चलते रहेंगे, और आपको हमेशा पैसा मिलता रहेगा, मैं आपको एक दो example देता हूँ, how to verify YouTube चैनल, search करो YouTube पर, मेरा वीडियो आएगा, because वो evergreen है, YouTube पर एक subscribe का कितना पैसा मिलता है, वो वीडियो में ने बन हाया हुए है, हाला कि सब को पता है, लेकिन जो new बन दे आते हैं, वो जानना चाहते है, और आप देखो, आज बहुत viral हो रहा है वो वीडियो, तो इस type की वीडियो को बोलते है, evergreen, जो lifetime तक आपको पैसा देती है, अगर आपका चैनल monetize हो जाता है, तो अब मैं आपको ये समझ आ गया, मैंने कोई वीडियो बनाया, और उसमें voice quality सही नहीं आ रहा, मेरा face भी सही तरीके से नहीं देख रहा, और जो मैं show कर रहा हूँ वीडियो में, वो भी आपको clear नहीं नजर आ रहा, तो आप क्या करोगे, वीडियो पर टिक होगे, भाई गलती से भी नहीं टिक और अगर आपने किलिक कर दिया, तो छोड़ कर भाग जाओगे, तो आपका audio quality, video quality, and आप जो show कर रहे हो, वो सही time पर आना चाहिए, जिससे की logo का interest बना रहे, उससे क्या होगा कि अगर एक बार कोई आपकी वीडियो को देख लेगा, तो वो आपकी वीडियो को दोबारा भ आपको समझनी बहुत जादा जरूरी है, अभी मैंने एक भाई का कोमेंट देखा कि जुन्नु भाई मेरे चैनल पर व्यूज नहीं आ रहे, और मैं उसके चैनल पर विजिट किया, तो भाई एक भी वीडियो अप्लोड नहीं किया होगा था, मतलब कुछ भी, आप में से का नीच को चैन्ज कर देते हैं, आपने टेक कैटेगरी का चैनल क्रेट किया, अब टेक कैटेगरी के वीडियो बनाओ, आप न्यूज की अपलोड कर रहे हो, अगर आप इसी तरीके से कैटेगरी चैनल करते रहोगे, तो आपका वीडियो वाईरल हो जाएगा किसी और आपको कोई ये बोलता है कि ये कैटेगरी बैस नहीं है, ये छोड़ दे, तो आपको नहीं छोड़ना है, विकूज आपको इंट्रेस्ट है ना, उस कैटेगरी के वीडियो बनाने में, ऐसे काफी परसंद मिलते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करने हैं, कभी दूसरों के चक्क आप समझ लो, कम से कम 200 वीडियो का टार्गेट बनाओ, और 200 वीडियो एकदम जैनोने होने चाहिए, और आपके वीडियो अच्छे होने चाहिए, भाई मैं आपको गारंटेड बोल सकता हूँ, 200 वीडियो अगर आपने सही बना दिये, तो चैनल पर एक लाग सब्सक्राइ या फिर अपनी एक वीडियो को सब जैंगे शेयर करना कि ये देखो मेरी वीडियो आगई, एक वीडियो के पीछे लगना कि ये वारल हो जाए, बस ये वारल हो जाए, भाई ऐसे वारल नहीं होता, अगर आपने एक वीडियो अपलोड कर दिया तो तो next की तैयारी करो, एकिन फिर भी भाई, प्रोमोट कर दो, ओनली 200 वीडियो और आप ये काम तीन से चार महिने में कर सकते हो, छे महिने में भी करोगे, तो चैनल गरो जाएगा, एक साल के अंदर, एक लाग सब्सक्राइबर्स भी कंप्लेट हो जाएंगे, बहुत बड़ी वात है,